गदनायकाय गनदेवताय गनाथ्यक्षाय धेमई गुनशरेराय गुनमंधिताय गुनेशानाय धेमई गुनाधेताय गुनाधेशाय गुनप्रप्रिष्णाय धेमई गुनेकदंताय वक्रतुंदाय गौदेतनयाय धेमई जार्खन की कला संस्कृती और सभ्यता को निखारने की उदेश से पिछले सोलह वर्षों से अपना योगदान देने वाले पंडित चंद्रकुमार मलिक चैलिटेबल ट्रस्ट द्वारा आज रांची में बिर्सा मुंडा म्यूजिक एंड डान्स फेस्टिवल का आयोजन हुआ जहां बतोर मुख्यती थी राजपाल रमेश बैस उपस्थित हुए मौके पर दीप प्रजवलित कर राश्टेगान के साथ कारिक्रम की शुरुवात हुई जोरान राजपाल ने इस संगीत सम्मेलन की सराहना करते हुए बहतर भविशे की कामना की साथ ही नृत्य संगीत को भारत्य संस्कृती में एहम बताया उन्होंने भारत्य संस्कृती में प्राशीन काल से ही संगीत की प्रणाली बताते हुए मानव जीवन में संगीत की एक विशिष्ट भूमिका की बात कही कहा कि संगीत मनुरंजन का साधन होने के साथ शारिरिक और मानसिक तोर पर भी मनुष्य को स्वास्त बनाने में सहायक है भारती संस्कृती में संकीत की प्रधानता है पारंपरिक संदरी सास्त्र में संगीत को अक्सर आत्मी भोजन के रुप्मे माना गया है यह भारत की उलेखनी हुआ संब्रिद्य सांस्कृतिक बासाई और धार्मिक द्रिष्टी से विवित्ता का प्रतीफ है भारती संस्त्री संगीत एक संब्रिद्य विरासत है इसकी उत्पत्ति लगबग 6,000 साल पहले पवित्र वेतिक संस्त्रों से हुई थी जहां मंत्रों में संगीर की द्वनी वताल की लैपत प्रणाली विक्षित थी प्राचिन काल से ही भारत में संगीत की संब्रिद्य प्रणाली रही है भारती महा काब्यों तो था रमायन और महा भारत की रचना में भी संगीत का मुख्य प्रणाव रहा है माराव जीवन में संगीत की एक विशिष्ट भूमी का रही है या मर्नजन का साधान होने के साथ सारवी का और मांसी के रुप से व्यक्ति को स्वास्त बनाए रखने में भी साहता करता है प्रणाव जीवन में भी साहता करता है